हेलो, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपके अपने एक्स टेक्नो चैनल पर। चलिए आज हम लोग जानते हैं Self appraisal में क्या-क्या बदलाव हुआ है, न्यू तर, नए तरीके से हम लोग Self appraisal कैसे भरेंगे। तो सबसे पहले उसके लिए गूगल क्रोम के लॉगिन ब्राउज़र पर जाएंगे, उसमें लिखेंगे, सर्च बार पर जाएंगे, H R M S login लिखेंगे, फर्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो है लॉगिन पेज हमारा खुल करके आएगा। लॉगिन पेज खुल करके आने के बाद जो दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है रेड कलर से click here to access APR. जी हाँ दोस्तों, अगर आपको एपीआर के लिए लॉगिन करना पर है तो सबसे पहले ये रेड कलर का जो लाइन दिया हुआ है click here to access APR module, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद ही आप एपीआर के लिए लॉगिन कर पाएंगे। चलिए दोस्तों हम इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद लॉगिन पेज खुलेगा, उस पर जो है नेक्स्ट लॉगिन पेज जो खुलेगा उस पर हम user ID, user name, password ये डालेंगे। डालने के बाद जो है आपको एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालेंगे यहाँ पर। ओटीपी डालने के बाद जो है वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो है नेक्स्ट पेज इस तरह का खोल करके आएगा। खोल करके आने के बाद जो है लेफ्ट कॉर्नर में आप एरो मार्क देख रहे हैं, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज खुल करके आएगा। देखिए दोस्तों, सब पहले जो है एपीआर के अलावा बहुत सारे चार पांच ऑप्शंस आते हैं, लेकिन अभी हमने लॉगिन किया है सिर्फ एपीआर के लिए, तो एपीएआर का ही ऑप्शन आ रहा है। तो एपीआर एआर पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये चार ऑप्शंस आएंगे, APR help, self appraisal, view APR और अपील अगेंस्ट एपीआर। तो Self appraisal सेकेंड वाला ऑप्शन जो है उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो है इस तरह का पेज खुल करके आएगा, जिसमें दो ऑप्शंस रहेगा, पर्सनल इन्फॉर्मेशन और सेल्फ असेसमेंट। पर्सनल इन्फॉर्मेशन में हम लोग जो है अपना डिटेल्स चेक कर लेंगे, अगर सब कुछ सही है तो सेल्फ असेसमेंट पर चलेंगे। उसके बाद जो है ये ब्रीफ डिस्क्रिप्शंस का पेज खुल करके आएगा। तो इसमें दोस्तों जो है पेज में लिखा रहेगा सबमिटेड फॉर वेरिफिकेशन, ठीक है, सबमिटेड फॉर वेरिफिकेशन, इस पर ध्यान देना। ब्रीफ डिस्क्रिप्शन में जो गिवन पीरियड है एक चार दो हज़ार बीस से लेकर के इकतीस तीन दो हज़ार बीस तक जो भी हमने काम किया है पूरे होनेस्टी के साथ इसमें डिस्क्रिप्शंस दे देंगे। देने के बाद जो है हम स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद जो है इस तरह का नेक्स्ट स्क्रॉल के नीचे आएगा option bringing out any special achievements, यानी कि आपको कोई अवार्ड मिला है गिवन पीरियड में, डीआरएम अवार्ड हो, जीएम अवार्ड हो या और किसी तरह का अन्य अवार्ड हो, अगर मिला हो तो उसका नंबरिंग करके डेट और कौन सा अवार्ड मिला है, रिमार्क्स किस पर्पस के लिए मिला है वो दे देंगे। उसके बाद प्रॉपर्टी रिटर्न आपका कुछ है तो उसके बारे में लिखेंगे। अगर मान लीजिए प्रॉपर्टी रिटर्न मतलब वेल्थ से रिलेटेड, जैसे ज़मीन खरीद बिक्री किए हैं, गोल्ड वगैरह बहुत ज़्यादा मात्रा में लिए हैं, इस तरह का बहुत सारा चीज़ होता है प्रॉपर्टी रिटर्न में। अगर कुछ है तो आप डाल दीजिए, अगर नहीं है तो नोट अप्लीकेबल कर, अप्लीकेबल कर दीजिए। अगर प्रॉपर्टी रिटर्न कुछ डाले हैं तो उसके अगेंस्ट में रिमार्क्स डालिए, अदरवाइज इसको छोड़ दीजिए। उसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद जो है नेक्स्ट पेज खुल करके आएगा इस तरह का डायलॉग बॉक्स, इसमें पूछेगा यस नो सबमिट करने के लिए, तो सबमिट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पेज इस तरह से खुल करके आएगा कि जिसमें कि आपको लिखा हुआ रहेगा ओटीपी के बारे में। आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी इस बॉक्स में डालेंगे और फिर से सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद जो है तो इस तरह से जो है खुल करके पेज आएगा, लिखा रहेगा सबमिटेड बाय एम्प्लॉय। जैसे कि दोस्तों हमने लिखा देखा था कि सबमिट करने से पहले या कुछ रिमार्क्स लिखने से पहले जो है लिख करके आता था सबमिटेड फॉर वेरिफिकेशन, लेकिन अब लिख करके आ रहा है सबमिटेड बाय एम्प्लॉय, यानी कि हमारा सबमिट हो गया है। तो दोस्तों ये जो है डिजिग्नेशन विथ बयालीस सौ ग्रेड पे जिसका है, डिजिग्नेशन के साथ साथ बयालीस सौ ग्रेड पे है या उससे ज़्यादा है, उन्हीं के लिए जो है Self appraisal भरना कंपलसरी है, वही तत्काल अभी साल में भर सकते हैं। Thank you दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड।